चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएँ ताकि जब भी मेरी कोई वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चल जाए।
Hello everyone, welcome back to your own channel. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे एंड सेफ होंगे, अपने घरों के अंदर होंगे। सो, आप सभी को याद है कि हम जो है वो अपने Maths के चैप्टर कर रहे हैं और हमने कल ही अपना चैप्टर नंबर 11 कंप्लीट कर दिया है। तो आज हम एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जो जिसका नाम है Howheavy and Howlight। ये है हमारा चैप्टर नंबर 12 और जिसमें हम देखेंगे कि कितना कोई चीज़ कितनी भारी है और कोई चीज़ कितनी हल्की है, जो कि इस चैप्टर का नाम ही है। ठीक है, तो शुरू करें। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है Jeju and Mannu were shifting house. ठीक है, अब जेजू और मन्नू कौन है? ये दो लोग हैं जो कि शिफ्ट कर रहे हैं। ठीक है, अपने घर को शिफ्ट कर रहे हैं। They loaded all their things on a horse cart. उन्होंने क्या किया कि जो घोड़ा गाड़ी है उसके ऊपर उन्होंने अपना सारा का सारा सामान लाद दिया। ठीक है, लोड कर दिया। There were many things like a water tank, 5 sacks of wheat, 3 tables, an almirah, 4 chairs, 2 mattresses, 3 sacks of rice and a bamboo ladder, pots and pans. तो उसने क्या बोला कि उसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं जो उन्होंने घोड़ा गाड़ी के ऊपर ला दी। एक है वाटर का टैंक, पानी का टैंक है। एक हमारे पास 5 जो है वो सैक का मतलब क्या होता है, बोरियाँ हैं। किस चीज की? गेहूँ की। वीट का मतलब होता है गेहूँ। 3 Tables, 3 जो है उसमें टेबल है जिन्हें हम मेज बोलते हैं। एंड एलमीरा एक अलमारी है। 4 चेयर्स, 4 कुर्सियाँ हैं। 2 मैट्रेसेस, 2 गद्दे हैं। 3 सैक्स ऑफ राइस, 3 बोरियाँ किसकी हैं? राइस की हैं, जिसे हम बोलते हैं चावल। अ बैम्बू लैडर, और एक जो है वो बाँस की, अ, लक, वो बोलते हैं लैडर। लैडर का मतलब सीढ़ियाँ हैं। और साथ में कुछ पॉट्स हैं और पैन्स भी हैं। यहाँ पे आपको डायग्राम में भी नजर आ रहा होगा। ये देखिए सारा सामान यहाँ पे उन्होंने घोड़ा गाड़ी के ऊपर लाद दिया है। उसके बाद उन्होंने क्या बोला कि when they were ready to move, जब वो चलने के लिए तैयार थे, the horse refuse to start, जो घोड़ा था उसने चलने से मना कर दिया। दे वंडर्ड वाई, वो जो है वो हैरान हो गए कि क्यों। Their father said that this horse was not well and would not pull a load heavier than 700 kg. तो उसने क्या बोला कि ये जो घोड़ा है वो ठीक नहीं है, मतलब कि वो बीमार है और वो जो है वो 700 किलो ग्राम मतलब 700 केजी से ज्यादा भार को लोड नहीं कर सकता है, जो लोड की उसको नहीं खींच सकता है। तो फिर बोलते ओह but how heavy is this load they asked. तो बोलते कि ये लोड कितना भारी है, ये उन्होंने उनसे क्वेश्चन में पूछा। ठीक है, तो अब हम यही सब यहाँ पे निकालेंगे। ठीक है।
सो, आप देखिए father father gave them some idea of the weight of each thing. Father ने उन्हें जो वो कुछ आइडिया दिया जिससे कि वो हर एक चीज़ का वेट को निकाल सकते थे, ठीक है। सो, यहाँ पे बोला है find out the total weight they had loaded on the cart, और आपको बोले कि आपने फाइंड आउट करना है कि टोटल कितना वेट उन्होंने लोड किया। तो देखो ये रही जो चीज़ें जो उन्होंने लोड की थी और ये रहा उन सब का वेट। अब आपसे पूछा गया है कि टोटल उन्होंने कितना वेट लोड किया, तो हम इन सबको प्लस कर देंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। जैसे अ सैक ऑफ वीट हंड्रेड के जी है, क्यों है हंड्रेड के जी? आपने देखा था कि पांच जो है वो सैक की बोरियां थी, ठीक है। और हर एक बोरी का वेट कितना होगा, अगर सौ किलोग्राम है वो, तो हर एक का वेट होगा कितना, ट्वेंटी, कितना होगा ट्वेंटी के जी, क्योंकि आपको पता है ट्वेंटी मल्टीप्लाई फाइव, फाइव जीरो जो फाइव, फाइव टू जो टेन, तो ट्वेंटी के जी की होगी, तो पांच थी। हंड्रेड के जी जो है a sack of wheats, a sack of rice thirty five K G, water tank fifty K G, almirah seventy K G, नहीं एक की, एक बोरी की है ये, सॉरी पांच की नहीं है ये, यहाँ पे ए सैक ऑफ वीट लिखा है, मतलब एक जो वीट की बोरी थी उसकी कीम-, उसकी जो भार था वो सौ किलोग्राम था। राइस का इतना देखा, टेबल हमारे पास दस के जी का था, जो हमारे पास चेयर थी वो फाइव के जी की है, हमारे मैट्रेसेस थे हमारे पास जो गद्दे थे वो बीस किलो के थे, जो बैम्बू लैडर है वो दस किलो था, और जो पॉट और पैंस थे वो भी दस के जी के थे। अब आपसे पूछा गया है कि total, find out the total weight कितना हुआ जो उन्होंने लोड किया, तो ये जो है वो इतना उन्होंने लोड तो किया ही है, पर ये एक एक चीज के बारे में बताया है। पर आपने ये देखा कि वीट की तो पांच बोरियां थी, है ना, राइस की भी कितनी तीन बोरियां थी, वाटर टैंक था हमारे पास एक, एक हमारे पास एलमीरा एक थी, टेबल हमारे पास कितने थे तीन, चेयर हमारे पास कितनी थी चार, मैट्रेसेस भी तीन थे, बैम्बू लैडर एक था, पॉट और पेन तो बहुत सारे थे, मैनी, ठीक है। तो इस तरह से था। अब हमें जो है वो सबका वजन निकालना है, तो हम कैसे करेंगे, देखो आपने क्या करना है, यहाँ पे ऐसे करके आपने लिख देना है आंसर, ठीक है। और जैसा टेबल अभी आपने देखा बुक में वैसा ही टेबल आपने बनाना है, समझ गए सभी बच्चे? जैसा ऊपर देखा आपने वैसे ही आपने टेबल, यहाँ पे आप लिखोगे थिंग्स, ऐसे लिखोगे यहाँ पे थिंग्स लोडेड, जो चीजें लोड की गई हैं। तो सबसे पहले क्या लिखा गया है, अ सैक ऑफ वीट, ठीक है, अ सैक ऑफ वीट किया है, और उसका वेट हम यहाँ पे लिखेंगे और हम इसको टेबल को नीचे तक बनाते हुए चले जाएंगे इस तरह से, ठीक है।
समझ गए सभी बच्चे? जैसे हमने बुक में बनाया था वैसा टेबल सभी बच्चे, आप सभी ने स्केल का यूज करके लाइंस लगानी है, समझ गए? तो कितना वेट था उसका? हंड्रेड किलोग्राम था, ठीक है। बट कितने थे? उसके बाद आप एक और बॉक्स बनाओगे जिसके अंदर आप क्या लिखोगे? Number of items. Number of items का मतलब क्या होता है कि वो कितनी थी, कितनी थी सभी अपनी बुक के ऊपर पढ़ेंगे। कितनी थी वीट की बोरियां? पांच। तो यहाँ पे हम लिख देंगे पांच। फिर उसके बाद बोला गया है हमने क्या करना है, अब उनका हमने यहाँ पर निकालना है टोटल वेट, ठीक है। तो हमने यहाँ पे करना है टोटल वेट। समझ में आई? ये जो है वो एक चीज की कीमत है, ये एक बोरी की कीमत है, पर उसने पांच डाली थी तो पांच की कितनी होगी आप सभी को क्या पता है? जब एक चीज की कीमत दी होती है और हमें बहुत सारों की निकालनी होती है तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अभी हम यहाँ पे फाइव से हंड्रेड को मल्टीप्लाई कर देंगे और आप सभी को पता है जीरो वाले को हम कैसे करते हैं, और ऐसे भी आप देख सकते हो आगे हमारे पास आंसर फाइव हंड्रेड किलोग्राम, ठीक है। फिर और क्या चीज उन्होंने डाली थी उसके बाद, सेकंड चीज थी अ सैक ऑफ किस चीज की थी, राइस। राइस की कितनी बोरी है, कितना वेट था उसका, थर्टी फाइव के जी, और कितनी थी वो, थ्री। तो टोटल वेट कितना हो गया, थ्री मल्टीप्लाई बाय थर्टी फाइव। सभी बच्चे फटाफट से मल्टीप्लाई करके दिखाएंगे मुझे, आप सभी को सिखाया है। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ये आ गया हमारे पास टू कैरी, फाइव थ्री जा कितने होते हैं फिफ्टीन, और फिफ्टीन में टू प्लस किए सेवनटीन, तो हमारे पास आंसर आ गया one hundred and seventy five K G. तो इतना जो है वो इसका हो गया, ठीक है। समझ गए सभी बच्चे? फिर हम चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, वाटर टैंक। वाटर टैंक कितने थे, एक, है ना, और एक वाटर टैंक का भार कितना था, फिफ्टी के जी, ठीक है। तो फिफ्टी के जी अगर भार था तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, कितने थे और वो एक, तो one multiply by fifty is equal to fifty K G. आप सभी बच्चों ने यहाँ पे नोटिस किया, मैंने एक मिस्टेक की, आपने देखा सभी ने, किस किस का ध्यान है यहाँ पे, यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करना था, थ्री से मल्टीप्लाई करना था, पर मैंने यहाँ पे फाइव से कर दिया, ठीक है। तो आप सभी यहाँ पे करेक्शन कर लेंगे। तो यहाँ पे थ्री फाइव जो कितने होते हैं, फिफ्टीन, फाइव, और यहाँ पे आएगा वन कैरी, थ्री थ्री जो nine plus one ten, one hundred and five, ठीक है। करेक्शन कर लेंगे सभी बच्चे, वन हंड्रेड एंड फाइव के जी होगा। अच्छा, और उसके बाद वो क्या लेके गए थे, एन अलमीरा, ठीक है, एक वो अलमीरा भी लेके गए थे। अलमीरा क्या होती है? अलमारी। उसका वेट कितना था? सेवेंटी के जी था, और वो भी कितनी थी? एक ही थी। तो वन मल्टीप्लाई बाय सेवेंटी कितना हो गया? सेवेंटी वन जा सेवेंटी, सेवेंटी के जी हो गया। फिर वो और क्या लेके गए थे? अ टेबल, टेबल भी था, और टेबल का वेट कितना है? सभी बच्चे ना अपने अपने बुक के ऊपर जो टेबल दिया है वहां से देख देख के लिखते रहेंगे। और वो कितने थे? अभी आपने स्टोरी में पढ़ा तीन थे, तो हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? थ्री से, और थ्री टेन जा थर्टी के जी हो गया इनका वेट। फिर वो क्या लेके गए थे? अ चेयर, चेयर भी लेके गए थे वो। एक चेयर का वेट कितना है? सभी बुक के ऊपर देखेंगे फाइव के जी है, ठीक है। और यहाँ पे कितने लेके गए थे वो? फोर, तो फाइव फोर, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो उनका वेट हो गया ट्वेंटी के जी। फिर और क्या लेके गए थे वो साथ में? अ मैट्रेसेस। मैट्रेसेस का मतलब क्या होता है? गद्दे, जो आप जिनके ऊपर आप सोते हो, ठीक है, मैट्रेसेस। तो वो कितने थे? कितना था उनका भार? बीस के जी था, ठीक है। और वो कितने लेके गए थे उतने? सिर्फ कितने थे? एक थे या दो थे? दो। तो टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी ये हो गया फोर्टी के जी, ठीक है। फिर और क्या लेके गए थे वो? एक बैम्बू लैडर। बैम्बू लैडर क्या होती है? मैंने आपको बताई, बांस की सीढ़ियां जो बनाई होती हैं खुद जोड़ जोड़ के, ठीक है। और वो कितनी थे? उसका वेट कितना था? दस के जी था, और वो कितनी थी? एक। तो यहाँ पे हो गया हमारे पास वन मल्टीप्लाई बाय टेन, टेन के जी, ठीक है। फिर बर्तन जो लेके गए थे वो, ठीक है, वो हम यहाँ पे लिख देंगे नाइन पॉट्स एंड पेन्स। उन्होंने यहाँ पे खुद ही सबकी कीमत बता दी, जितने भी लेके गए थे उन सबका भार दस के जी था। तो यहाँ पे हम कुछ भी नहीं लिखेंगे, सीधा यहाँ लिख देंगे टेन के जी। तो आपने इस तरह से अपने बॉक्स को पूरा कर लेना है, ठीक है, इस तरह से यहाँ से, और फिर इसको बंद कर देना है यहाँ पे, ठीक है। लाइंस मेरी टेढ़ी हैं पर आपने स्केल का यूज करके अच्छे से, तो इस तरह से आपने इस टेबल को बनाना है, ठीक है। और फिर आपको आंसर भी पता चल जाएगा, ठीक है। ये हमारा टेबल तैयार हो गया। अब निकालो टोटल, फिर हम यहाँ पे एंड पे लिख देंगे टोटल वेट। टोटल वेट कितना होगा? जितना भी हमारा अभी तक वेट आया है 500 plus 105 plus 50 plus 70 plus 30 plus 20 plus 40 plus 10 and plus 10, इन सबको प्लस करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितना वेट है। तो सभी बच्चे प्लस करके यहाँ पे आंसर लिखेंगे और मैं आपको आंसर बता दे रही हूँ 835 केजी इतना वेट जो है वो इन सारी की सारी चीजों का है जो वो लेके जा रहे थे। इन सबको जब हमने प्लस किया तो हमें पता लग गया कि कितने केजी है। समझ गए सभी बच्चे? हम्म, अब वाला क्या है, now they decided to remove a few things from the cart. अब आपने देखा कि घोड़ा जो था वो सिर्फ 700 किलो ले जा सकता था, पर अब उन्होंने क्या देखा कि वो टोटल कितना हो गया वेट, 835 किलो हो गया। तो उन्होंने सोचा कि वो कुछ चीजों को निकाल देते हैं। तो यहाँ पे लिखा है which thing should be removed so that the weight of the load is not more than 700 KG।
तो उन्होंने बोला कि हम ऐसी क्या चीज़ों को रिमूव करें कि जो कार्ट है उसका लोड जो है वो 700 किलो हो जाए। तो अब आप सभी बच्चे क्या करेंगे, यहाँ पे उन चीज़ों को लिखेंगे, ठीक है। तो टोटल वेट हमें चाहिए, कितना चाहिए हमें, 700 केजी। हमारे पास है 835 केजी। तो उसमें से जब हम 700 को माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमारे पास कितना वजन ज्यादा है। तो कितना ज्यादा है, five three one hundred and thirty five K G ज़्यादा है। तो हमें इतना वजन यहाँ से निकालना है कि वो 135 करके कम हो जाए। तो कितना होगा वो, मान लो कि हम यहाँ से, आपने यहाँ पे इस टेबल के अकॉर्डिंग चलना है, ठीक है। इस टेबल के अकॉर्डिंग क्यों चलना है, क्योंकि यहाँ पे असली का वेट पता है, क्योंकि वो चीजें ज्यादा भी हैं, ठीक है। मान लो कि हम यहाँ से एक राइस, तीन राइस की बोरियों को निकाल देते हैं, तो ये हो गया 105 किलो तो हमने निकाल दिया, पर आपको 135 केजी है, तो अभी भी आपके पास 30 केजी बच गया। अब 30 केजी क्या निकाल सकते हो, तीन टेबल को, ये भी तीन है ना, ठीक है, और आपने यहाँ से तीन टेबल भी निकाल दिया तो 30 केजी ये हो गया। तो ये टोटल मिला के 135 केजी वेट आपने निकाल दिया। मतलब अगर आप तीन चावल की बोरियां और तीन टेबल को निकाल दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं आप पे नीचे आपको स्टेटमेंट वाइज करके आंसर भी लिखवा देती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट पे लिखवाती हूँ, यहाँ पे लिख दीजिए द वेट ऑफ, आप लिख दीजिए the weight of, the total, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ऐसे करके the weight of all the items, ठीक है, सभी आइटम्स का वेट कितना था, 835 किलोग्राम, ठीक है। The weight should be of the cart, cart का वेट होना कितना चाहिए, 700 केजी, ठीक है। वेट वी रिमूव, कितना वेट हम रिमूव करेंगे, 835 माइनस 700, अभी मैंने आपको माइनस करके बताया कितना आया, 135 केजी, ठीक है। तो हम जो चीजें रिमूव करेंगे तो हम यहाँ पे लिख देते हैं द वेट ऑफ थ्री सैक्स, तीन सैक का वेट कितना है, 105 केजी। अभी देखा ना हमने, उनका वेट है 105 केजी। फिर यहाँ पे है द वेट ऑफ थ्री tables, तीन टेबल का वेट कितना है, 30 केजी, ठीक है। सो ये मिला के टोटल कितना हो गया, टोटल Weight of these things, in things का वेट कितना हो गया टोटल मिला के? 105 प्लस 30। सभी बच्चे प्लस करके बताएंगे कितना आंसर आएगा, 135 kg। So we remove 3 sacks of rice and 3 tables, ठीक है, इनको हम रिमूव कर देंगे। यहाँ पे आप राइस भी लिख लीजिए। तो ये हो गया हमारे पास आंसर, ठीक है। और आप यहाँ पे भी लिख सकते हो rice sacks and tables. Okay, next आपसे पूछा गया है the things which were loaded on the cart were big in the size and also very heavy, है ना। जो भी चीजें उसमें लोड की गई थी उनका साइज भी बहुत बड़ा था और वो हैवी भी बहुत ज्यादा थी। To measure the weight of such heavy and big things we need a big balance. आप सभी को याद होगा हमने पिछली क्लास में पढ़ा था बैलेंस के बारे में, जिसे हम तराजू बोलते हैं। तो जब इन चीजों का वेट इतना ज्यादा भारी है तो आप छोटे से तराजू से तो उसको माप नहीं सकते हो, तो हम इस तरह का बड़ा सा तराजू इस्तेमाल करते हैं, ये जो आपको पिक्चर में भी नजर आ रहा है। But Jeju and Mannu wanted to make their own balance. जो जेजू और जो मन्नू थे वो अपना खुद का ऐसा तराजू और बोल सकते हो बैलेंस बनाना चाहते थे। They collected a few things, उन्होंने कुछ चीजों को कलेक्ट किया। अ स्टिक, एक डंडा, एक लकड़ी, टू लिड्स, दो लिड्स ली उन्होंने, एंड अ थिक थ्रेड, और एक मोटा सा धागा लिया। दे मेड दिस बैलेंस, और उन्होंने ये बैलेंस बनाया जो कि आपको यहाँ पे पिक्चर में नजर आ रहा है। अब आपको बोले गए now you also make your own balance, आप भी अपना एक बैलेंस बना सकते हो। Write down how you made it, आपने लिखना है कि आपने उस बैलेंस को कैसे बनाया है, ठीक है। Also draw the picture of your balance in the box below, जो आपको बॉक्स दिया है यहाँ पे, ये जो नीचे, यहाँ पे आपने खुद अपने इस तरह के तराजू की पिक्चर बनानी है और आपने यहाँ पे लिखना है कि आपने इस तराजू को कैसे बनाया है, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क है, आपने लिखना है कि कैसे बनाया। जैसे यहाँ पे आप भी लिख सकते हो कि we collected few things like a stick, two lids and thick thread, और फिर हमने कैसे बनाया। अगर आपको इसकी English नहीं आएगी तो आप कमेंट कर सकते हो, हम आपको बाद में कमेंट सेक्शन में उसका आंसर दे देंगे, ठीक है। पर आपने पहले कोशिश करनी है, या फिर हम नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं इनका आंसर लिखवा दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट है activity. Mannu and Jeju put a pencil and geometry box in a two pans and balance. क्या बोला है यहाँ पे कि जो मन्नू है और जो जैजू है उन्होंने पेंसिल ली और एक ज्योमेट्री बॉक्स लिया और उनको, अ, in the two pens of the balance, balance के दो पेन के अंदर, ठीक है। Which pan will go down, why, draw the picture to show it. आपने यहाँ पे उसका, आपने मान लो कि आपके पास ये रहा बैलेंस, ठीक है, और ये रहे उसके पेन, एक दो, दो पेन होते हैं ना बैलेंस के अंदर, तभी तो वो जुड़ा हुआ होता है। तो इस तरह से आपका रहा पेन। आपने यहाँ पे पिक्चर को भी ड्रॉ करना है अच्छे से।
स्केल लेके, ठीक है, अभी मेरे पास स्केल नहीं होता है यहाँ पे, तो आपने अच्छे से स्केल लेना है। एक तरफ को आपने अपनी जो है वो पेंसिल रख दी, ठीक है, और एक तरफ आपने अपना ज्योमेट्री बॉक्स रख दिया। तो आपने बताना है कि कौन सी वाली साइड को जो है ये जो पेन है वो नीचे जाएगा। तो आपने जो पिक्चर है वो वैसे ही बनानी है जिस तरफ को आपकी ये डायरेक्शन होगी, ठीक है। तो आपने इस पिक्चर को कुछ इस तरह से बनाना है, समझ गए सभी बच्चे? ऐसे मैंने टेढ़ा सा क्यों बनाया इस तरफ को, और इस पेन को भी थोड़ा सा हम नीचे जैसे बनाते हैं ताकि आपको समझ में आए कि मैंने इसको नीचे क्यों किया है। क्यों किया है मैंने इसको नीचे? क्योंकि ये जो है वो भारी है, तो इसलिए ये इस तरफ को झुकेगा। जो चीज भारी होती है उस तरफ को जो हमारा तराजू होता है, जो बैलेंसर होता है, वो झुक जाता है। तो आपने यहाँ पे उसको ड्रॉ करना है। नेक्स्ट है what is heavier? Make a pair of different things and use the balance to decide which is heavier. आपको बोला गया कि आपने ऐसी बहुत सी चीज़ों के पेयर बनाने, जैसे यहाँ पे पेंसिल और ज्योमेट्री बॉक्स का बनाया, आप किसी और चीज़ का पेयर बना सकते हो और आपने पेयर बना के उनको बैलेंस में यूज करना है इसी तरह के बैलेंस का, और देखना है कि कौन सा वाला ज़्यादा हैवियर, हैवियर का मतलब होता है भारी है। First guess which thing will take the pan down and then check with your balance. पहले आपने पेन में आपने गैस लगाना है, पहले बिना तराजू में रखे हुए, तराजू आपके पास नहीं होगा तो आपको बताया है कि कैसे बनता है तराजू, पहले आपने अपने खुद का तराजू बनाना है और फिर आपने चीज़ों को गैस करना है कि कौन सी साइड को आपका जो बैलेंस है, जो पेन है वो नीचे की तरफ को जाएगा, कि कौन सी चीज़ भारी है, ठीक है। और जब आपको ये पता लग जाएगा उसके बाद अपने आपने बैलेंस में चेक करना है कि क्या आपने जो गैस लगाया है वो सही है या गलत है। अब यहाँ पे बोला है व्हाट इज हैवीएस्ट। हैवियर का मतलब होता है दो चीजों के बीच में जब हम कंपेयर करते हैं कि इन दोनों में से कौन सा ज्यादा भारी है तो हम शब्द यूज करते हैं हैवियर। और जब हम बोलते हैं हैवीएस्ट मतलब बहुत सारी चीजों में से जो सबसे भारी चीज है वो आपने बतानी है। तो आपको बोला गया है make a group of three things. अब आपने तीन चीजों का ग्रुप बनाना है, for example eraser, ball and paper. Use the balance to arrange them in order of weight. आपने बैलेंस का मतलब आपने तराजू का इस्तेमाल करना है, उन चीजों को उस ऑर्डर में लिखना है कि कौन सी वाली कम भारी है, फिर ज्यादा भारी वाली और फिर सबसे ज्यादा भारी वाली। द लाइटेस्ट, ठीक है, the one with in between the weight and the heaviest, मतलब कि जो सबसे हल्का है, जैसे आपके पास पेपर, बॉल और इरेजर का कॉम्बिनेशन, तो सबसे हल्का कौन होगा? पेपर। तो लाइटेस्ट वाले के नीचे आपने लिख दिया paper. In between the weight मतलब जो सबसे हल्के और सबसे भारी के बीच की चीज होगी, जैसे हो गया इरेजर, उसको आपने लिखना है इन बिटवीन वेट के बीच में। और हैवीएस्ट जैसे इन तीनों में सबसे ज्यादा भारी बॉल होगी तो आपने यहाँ पे लिखना है। तो आपको बोला गया complete the table with at least five example. तो आपने इसी तरह के पांच एग्जाम्पल लेके इसको कंप्लीट करने की कोशिश करनी है। तो आप कुछ भी एग्जाम्पल ले सकते हो, जैसे मान लो कि आपने ले लिया नोटबुक, ठीक है, फिर आपने ले ली बुक एंड आपने ले लिया डिक्शनरी, ठीक है।
तो मैंने इसको उसी ऑर्डर में लिखा है जिसमें वो भारी है। जैसे नोटबुक जो आप जिसके ऊपर जो आपकी कॉपी होती है जिसके ऊपर आप लिखते हो वो हल्की होगी, जो आपकी बुक होगी Maths की वो थोड़ी ज़्यादा भारी होगी, और जो डिक्शनरी होती है वो काफ़ी मोटी होती है जिसमें जिसे हम शब्दकोश बोलते हैं, जिसमें हर एक English के वर्ड का Hindi में आंसर दिया होता है कि क्या इसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो अब आपके लिए ये होमवर्क है कि आपने यहाँ पे और तीन चीज़ों की लिस्ट बना के ड्रॉ करनी है, ठीक है, मतलब लिखना है, उनको अरेंज करना है। Can you find your own weight using this balance, आपको बोलेंगे कि क्या आप can you find your own weight using this balance, कि आपने जो बैलेंस बनाया है, तो मैंने आपको बोला कि आपने बैलेंस बनाने अभी आपको पीछे भी आया, क्या आप उस बैलेंस का यूज करके अपना वेट फाइंड आउट कर सकते हो, खुद का कितना भार है आपका क्या फाइंड आउट कर सकते हो। तो आपने यहाँ पे आंसर अकॉर्डिंगली करना है। अगर आपको लगता है कि आपका बैलेंस इतना सफिशिएंट है कि आपका वेट का बैलेंस बता सकते हो तो आपने येस करना है, और अगर नहीं है तो आपने वहां पे नो लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है मेकिंग वेट्स। अब यहाँ पे हम वेट बना रहे हैं। हमने बैलेंस बनाना तो सीख लिया कि कैसे हम इस तराजू को बनाते हैं, पर जो वेट है, जो एक तरफ को आपको पता है कि हम बट्टा, एक तरफ को हम जो है वो जो भी लोहे का बना हुआ होता है जिसके ऊपर वन के जी टू के जी वो रखते हैं, और दूसरी तरफ को अपनी चीज रखते हैं जिसको भी हम उसके साथ कंपेयर करना चाहते हैं। तो अब आपको बोला कि अब हम वो वेट बनाएंगे, वो भार बनाएंगे, ठीक है। So does this activity in pairs, आपने do this activity in pair, आपने इस एक्टिविटी को पेयर, पेयर का मतलब होता है जोड़े में करना है। You need a balance, उसके लिए आपको पहले तो बैलेंस जिसको हम तराजू बोलते हैं उसकी जरूरत है, वेट्स की जरूरत है। आपको वेट्स की जरूरत होना मतलब कि जो आप एक तरफ को ये जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं यहाँ पे इनकी जरूरत, ये लेने हैं आपने, इनको हम बोलते हैं weights. A cake of soap, आपने एक सोप का केक टाइप लेना है, मतलब सोप लेना है आपने। प्लास्टिक पैकेट्स, प्लास्टिक का पैकेट लेना है जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। Sand and rubber band, sand लेनी है आपने साथ में जिसको हम बोलते हैं रेत, और रबर बैंड लेने हैं। You can also take help of older person, आप किसी बड़े लोग की भी हेल्प ले सकते हो इन वेट्स को बनाने के लिए। तो आपने क्या करना है, get a new cake of a soap, आपने जो वो न्यू केक ऑफ सोप लेना है, बिल्कुल नया सा आ, मतलब सोप की टिक्की लेनी है आपने। The packet will have the weight written, जो भी आपका सोप की टिक्की होती है या जो आपको बोले केक होता है उसके ऊपर उसका वेट लिखा होता है कि कितने किलोग्राम की है ये, एंड ये ग्राम में है on it. You can use this soap to make your own different weight, आप उस सोप का इस्तेमाल करके अपने अलग अलग से वेट बना सकते हो। The soap weight, जैसे मान लो कि आपके एक सोप का जो भार है वो 500 ग्राम है, ठीक है, और आप सभी को पता है कि एक किलोग्राम में 1000 ग्राम होते हैं, जो मैं आपको शुरू से जो है वो फोर्थ क्लास से बता रही हूँ। तो अगर कोई चीज़ 500 ग्राम है तो अगर आप उसमें एक और सोप रख दोगे तो 500 500 मिला के हो गया ना 1000 ग्राम, जिसको हम बोल सकते हैं एक किलो, मतलब कि एक किलो तो आपने बना लिया, ठीक है। तो इस तरह से भी आप अपने वेट बना सकते हो। फिर बोला गया take a small plastic packet, आपने एक प्लास्टिक का पैकेट लेना है। Put it it on one pan, आपने एक पैन के ऊपर उसको रखना है of the balance. Put the soap on the other pan, और इस तरफ को आपने अपना सोप रख देना है, ठीक है, समझ गए। फिर slowly add sand to the packet it till the pan are balance. आपने क्या करना है, धीरे धीरे से जो आपको रेत लेने के लिए बोला था वो इस पैकेट के अंदर डालते जाना है जब तक कि आपका तराजू ये बिल्कुल बराबर नहीं आ जाए। अभी आपको नजर आ रहा हो कि ये झुका हुआ है इस तरफ को, ठीक है, सोप वाली तरफ को झुका हुआ है। जैसे ही आपका ये बिल्कुल ऐसे सीधा आ जाएगा, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आ जाएगी आपकी ऐसे को करके, तो आपको पता लग जाएगा कि अब जितना भार इस तरफ को हमारे पास जो आप सैंड डाल रहे थे, यहाँ पे जो सैंड थी और जिस तरफ को आपका सोप था रखा हुआ आपने यहाँ पे, वो बराबर है, मतलब ये दोनों एक बराबर भार के हो चुके हैं। Close the packet with rubber band और स्ट्रिंग। फिर जैसे ही वो बराबर हो गए, आपने इस पैकेट को धागे से या आपने जो रबड़ बैंड ये उससे बंद कर देना है। और now stickers, now stick a strip of paper and write, और आपने क्या करना है, उस स्टिक ऑफ पेपर को बांध देना है, ठीक है, और लिख, लिख देना है। अगर आपने यहाँ पे 500 ग्राम का सोप रखा है तो ये जो सैंड होगी ये भी 500 ग्राम होगी, तो आप यहाँ पे इसके ऊपर जो है वो आपने ऐसे कागज की स्ट्रिप चिपकानी है और उसके ऊपर लिख देना है 500 ग्राम, समझ के। नेक्स्ट है if you put the soap and weight you just made together in the pan. अब बोला कि if you put the soap and the weight you just made together in the pan, how many grams will both these weight. तो आपको, आपको क्या बोला गया है कि जितना आपने ये सैंड बनाई, ठीक है, और जितना आपका सोप है, अगर आप इन दोनों को एक साथ रखते हो तो ये कितना भार का हुआ। तो क्या हुआ, 500 ग्राम का हमारा सोप था, हमें पता है 500 ही ग्राम की हमने वेट बनाया। कैसे बनाया, सैंड की मदद से बनाया। तो जब आप इन दोनों को एक ही पैन में रखोगे तो टोटल मिला के कितने हो गए, सभी बच्चे प्लस करेंगे 1000 ग्राम, या आप बोल सकते हो 1 किलोग्राम, क्योंकि आपको पता है 1000 ग्राम का मतलब ही होता है 1 किलोग्राम। तो हम यहाँ पे लिख देंगे 1 केजी या 1 किलोग्राम। नेक्स्ट आपको बोला है now make a different weights, आपने अलग अलग वेट बनाने हैं इसी तरह के। देखो यहाँ पे आपका 500 ग्राम का बना था, ये आपने ये पैकेट बना दिया। अब आपको देखो अलग अलग वेट बना दिए ना इन्होंने, 150 ग्राम, 200 ग्राम एंड 250 ग्राम। आपने किसने 150 ग्राम का, 250, 200 ग्राम का और 500 या 250 ग्राम के बनाने हैं। You can use soap of different weight for this, आप अलग अलग वेट के सोप का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो आपने वैसे ही इस प्रोसेस को करना है जैसे आपको अभी सिखाया गया है।
आपको बोलेगा आगे also make some bigger weights of 500 gram, 1000 gram and 750 gram. और आपने थोड़े बड़े बड़े वेट बनाने की भी कोशिश करनी है, जैसे 500 ग्राम का हो गया, 1000 ग्राम का हो गया और 750 ग्राम का हो गया। आपको बोला गया है use your weight to weigh different things and write in your notebook. फिर आपने ये जो सारे वेट बनाए हैं 100, 250, 750, 750 का, उन सब का आपने इस्तेमाल करना है और अलग-अलग चीज़ें जो भी आपको अपने घर में मिलती हैं, आप जिनके बारे में जानना चाहते हो कि इसका वेट कितना होगा, उनको आपने तोलना है, उनको बैलेंस बनाया जो आपने स्टार्टिंग में, और अपनी नोटबुक के अंदर लिखना है। समझ गए सभी बच्चे? और जैसे ही आपको यहाँ पे प्रैक्टिस टाइम दिया गया है, ठीक है, प्रैक्टिस टाइम मतलब कि अभी तक आपको जितना सिखाया गया है अब आप उन सब की प्रैक्टिस करोगे। Which pan of the balance will go down so by drawing an arrow. आपने जो है वो एरो बनाना है और उससे ये दिखाना है कि कौन सी वाले साइड का जो पैन है वो नीचे की तरफ को जाएगा। जैसे इस फर्स्ट वाले में आपको करके दिखाया, जैसे ये वाली साइड नीचे जाएगी तो यहाँ पे एक एरो लगा के आपको दिखाया गया। जैसे क्यों होगा ऐसा, क्योंकि इस तरफ को 25 प्लस 40 के जी है, तो ये टोटल मिला के कितना हो गया 65 के जी हो गया इस वाले पैन में। इस वाले पैन में कितना है 35 प्लस 20, तो कितना हो गया ये 75 केजी। तो ऑब्वियस है इस तरफ को भार ज्यादा है तो ये वाला बैलेंस नीचे चला जाएगा। सेम आपने यहाँ करना है, एक तरफ को 75 प्लस 75 लिखा हुआ है तो 5 प्लस 5 10, 7 प्लस 7 कितने होते हैं 14 प्लस 1, ये हो गया 150 केजी। इस तरफ को कितना है 35 प्लस 1, 140, तो ये कितना हो गया 5, 4 प्लस 3 कितने होते हैं 7 एंड 1, ये है 175 के जी। तो ये वाला नीचे जाएगा तो हम इधर को एरो लगा देंगे कि ठीक है, कितना आसान है। सिमिलरली यहाँ पे तो ये वाला आपका होमवर्क है, आपने खुद मेरे को बताना है और बताना है कि कौन सी साइड को आप जो है वो एरो लगाओगे। चलो इस वाले को मैं करवा देती हूँ। फाइव प्लस फाइव होते हैं ten, zero one carry, five plus four होते हैं nine, nine plus one carry ten, और यहाँ पे आ गया सेवन प्लस टू होते हैं नाइन प्लस वन टेन, तो ये है वन थाउजेंड के जी, सॉरी वन थाउजेंड ग्राम है, ये ग्राम है मतलब कि हम इसको वन के जी भी बोल सकते हैं। यहाँ पे कितना है four five six plus two eight, यहाँ पे एट फिफ्टी फोर ग्राम ही है। तो ये जो है अब ये वाला बैलेंस नीचे जाएगा क्योंकि ये ज्यादा भारी है। और इसको तो आप देख के बता सकते हो, ये 197 ग्राम है और ये 196 प्लस 20 ग्राम है, तो मतलब ये वाला ज्यादा भारी है। और इन दोनों में भी आपने प्लस करना है, तो ये दो आपको मैंने होमवर्क में दिए, ये आपका एक होमवर्क है और एक जो मैंने आपको ऊपर ये लिखा थर्ड वाला, ये भी आपको होमवर्क है। आपने एरो लगा के मुझे बताना है कि कौन सा वाला नीचे जाएगा, ठीक है। और आपको बोलेगा is the weight on any one of the pan equal to one kilogram market. तो अभी अभी हमने करके देखा कौन सा ऐसा पैन है जिसके अंदर एक किलोग्राम वेट है, ये वाला पैन है, और आपने इसके ऊपर मार्क कर देना है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे करके स्टार मार्क कर सकते हो कि इसके ऊपर एक केजी का वेट है, क्योंकि एक हजार ग्राम वन केजी के बराबर होता है। आपको बोला गया how many grams are there in one KG, अभी मैंने बताया, तो हम लिखेंगे देयर आर One thousand grams in one kilogram, ठीक है। So that's all for today. I hope आपको आज की वीडियो में बहुत मज़ा आया होगा और समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आगे की सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। और अगर आपका कोई भी भाई बहन क्लास थर्ड में है तो आप उन्हें हमारी पुरानी वीडियोज़ रिकमेंड कर सकते हो जिसमें हमने Hindi, English, साइंस, मैथ सारे सब्जेक्ट पढ़ाए हैं। Thank you.